हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel AK classes Jaipur में। साथियों, आज की क्लास में हम gk gs के टॉप थर्टी क्वेश्चंस कवर करेंगे, जो आपके आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले साथियों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लें। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, जहां बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई वह स्थान क्या कहलाता है? आंसर हो जाएगा बोध गया। जहां बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वह स्थान बोध गया कहलाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, संविधान सभा में देसी रियासतों के कितने प्रतिनिधि थे? आंसर हो जाएगा संविधान सभा में देसी रियासतों के सत्तर प्रतिनिधि थे। कितने थे? सत्तर प्रतिनिधि थे। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भीमराव अंबेडकर संविधान सभा में कहां से निर्वाचित हुए थे? आंसर हो जाएगा बंगाल से। भीमराव अंबेडकर संविधान सभा में बंगाल से निर्वाचित हुए थे। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, डूरंड रेखा कब निर्धारित की गई थी? आंसर हो जाएगा अठारह सौ छियानवे में। डूरंड रेखा अठारह सौ छियानवे में निर्धारित की गई और यह रेखा ब्रिटिश भारत और अफगानिस्तान के बीच खींची गई थी। अगला क्वेश्चन है साथियों, मैकमोहन रेखा कब निर्धारित की गई थी? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौदह में। मैकमोहन रेखा उन्नीस सौ चौदह में निर्धारित की गई थी और यह ब्रिटिश भारत और चीन के मध्य खींची गई थी। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भारत का समय ग्रीनविच के समय से कितना आगे है? आंसर हो जाएगा पाँच घंटे तीस मिनट। भारत का समय ग्रीनविच के समय से पाँच घंटे तीस मिनट आगे है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे छोटी है? आंसर हो जाएगा गोवा राज्य की। गोवा राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे छोटी है और गुजरात राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? आंसर हो जाएगा V N Rao. V N Rao संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? आंसर हो जाएगा डब्ल्यू सी बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भारत देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? आंसर हो जाएगा जाकिर हुसैन भारत देश के तीसरे राष्ट्रपति और भारत देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, मतलब तीसरे राष्ट्रपति थे। और यदि मुस्लिम में बात करें तो मुस्लिम पहले राष्ट्रपति जाकिर हुसैन थे। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा निकोबार द्वीप समूह में। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है, वो निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? आंसर हो जाएगा 2.4%। भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का 2.4% है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? आंसर हो जाएगा मरघेट मक्खी का लार्वा कहलाता है। मक्खी के लार्वा को क्या कहा जाता है? मरघेट। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, पौधे के किस भाग में प्राय पराग कणों का निर्माण होता है? आंसर हो जाएगा फूल। पौधे के जो फूल आता है उस भाग में पराग कणों का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों हमारा, कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? आंसर हो जाएगा अकबर। अकबर अशिक्षित था। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, मादा एनाफिलीज के काटने से कौन सा रोग होता है? आंसर हो जाएगा मलेरिया रोग होता है मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? आंसर हो जाएगा जुनको तबाई। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जुनको तबाई थी और इनका संबंध जापान देश से है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? आंसर हो जाएगा 1919 में। रॉलेट एक्ट 1919 में पारित हुआ था।
अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? आंसर हो जाएगा राज्यपाल। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? आंसर हो जाएगा इनपुट। कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को इनपुट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, पीलिया किस अंग का रोग है? आंसर हो जाएगा लीवर। पीलिया लीवर अंग का रोग होता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, मैक नंबर किसके गति से संबंधित है? आंसर हो जाएगा हवाई जहाज। मैक नंबर हवाई जहाज की गति से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? आंसर हो जाएगा लोकसभा के। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, पोर्ट ओ स्पेन किसकी राजधानी है? आंसर हो जाएगा त्रिनिदाद और टोबैगो की राजधानी है पोर्ट ओ स्पेन। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, जस्ता या जिंक के लिए प्रसिद्ध ज्वार खान किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा राजस्थान राज्य में। जिंक के लिए सबसे प्रसिद्ध ज्वार खान राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, पनियान जनजाति किस राज्य में निवास करती है? आंसर हो जाएगा केरल राज्य में। पनियान जाति का संबंध किससे है? केरल राज्य से। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, जापान पहले किस नाम से जाना जाता था? आंसर हो जाएगा निप्पन। जापान को पहले निप्पन के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, सलाल विद्युत परियोजना किस राज्य से संबंधित है? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर से। सलाल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है और यह चिनाब नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था।
सैयद वंश का संस्थापक कौन था? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करना है। I hope, आशा करता हूं साथियों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you video पूरा देखने के लिए।